एपिसोड के स्टार्ट होते ही हम देखते हैं कि फहाफेरी और खानखुई को Duchess की सच्चाई का पता चल गया था, पर फिर भी वो नहीं मानने का एक्ट कर रही होती है, लेकिन लास्ट में उसे मानना ही पड़ता है। लेकिन तभी रिची एंजल्स का कॉल आता है, जिससे वो मौका देखते हुए निकल जाती है। और फिर हम देखते हैं खून खाओ, जहाँ क्रातिंग आकर उसे नाश्ता वगैरह देता है और उससे अपना पेमेंट मांगने लगता है उन लड़कियों का दिल तोड़ने के लिए। तो खून खाओ इस बात को टालने लगता है। तभी क्राथिंग खून खाओ को बताता है कि Duchess ने उसे पेमेंट किया है, इसलिए वो उसके सीक्रेट को उसे नहीं बता सकता है। और खून खाओ बोलता है उसने आज उसको पर्सनली thank you बोला था। और क्राथिंग जैसे दूसरी लड़कियों को देखता है, वो दूसरी लड़कियों के पास वो नाश्ता लेकर जाने लगता है। और इधर हम रिची एंजल्स को देखते हैं, जिधर हनी ने प्लान बनाया था कि वो लोग मिलकर Duchess को मजाक बनाएंगी। तो फहासी बोलती है कि ये सही रहेगा। तो हनी बोलती है तुमको कोई दिक्कत है, लेकिन फहासी को भी मानना पड़ता है। और वहाँ Duchess पहुँचती है और वहाँ Duchess कुछ बोलती कि हनी उसको अपनी रूल्स बताने लगती है। क्राते और हनी को कैसे भी करके उसको गरीब वाली गेटअप करके सबके सामने इंट्रोड्यूस करना था, लेकिन Duchess इससे साफ मना करती है। बट ये लोग उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं देती। और इधर फहाफेरी और खान कोई अपने चुगलबाजी में लगे हुए थे, तभी वहाँ Duchess आती है बिल्कुल गरीब वाले गेटअप में। तो वो लोग बोलते हैं तुमने ये क्या पहना है? तो Duchess बोलती है मैंने कहा था मैं अमीरों के साथ प्रैंक करूंगी गरीब बन के, सो वही कर रही हूँ, मुझे ये रिची एंजल्स ने कहा। तभी वहाँ रिची एंजल्स आती हैं और उसे देखकर हंसने लगती हैं। तो Duchess बोलती है तुमने ऐसा क्यों किया? तो हनी बोलती है तुम्हें सच में लगा था जो स्टूपिड बातें हमने तुम्हें कहा वो तुम्हें करना चाहिए था। और वो उसकी बहुत ज्यादा इंसल्ट करने लगती है और लिस्ट को निकाल कर बोलती है इसमें तो तुम्हारा नाम ही नहीं है, तो तुम्हें स्टूपिड तो नहीं बोल सकती, तो फिर मैं तुम्हें क्या बोलूं। और Duchess गुस्से में वहां से चली जाती है और ये दोनों भी इन दोनों पे गुस्सा करने लगते हैं और वो दोनों उन्हें मारते भी हैं। और यहाँ Duchess अकेली अपसेट बैठी हुई थी, उसे क्राथिंग देखता है और उसको देख बोलता है तुम ठीक हो? वो तो उसे पहचान ही नहीं पाता कि वो Duchess है। Duchess बोलती है उसके साथ प्रैंक हुआ। तो क्राथिंग बोलता है तुम कौन से क्लास में जा रही थी? तो फिर Duchess बताती है ह्यूमन कम्युनिकेशन। तो क्राथिंग बोलता है वहाँ तो सिर्फ अमीर बंदे ही पढ़ते हैं। और क्राथिंग जबरदस्ती Duchess को अपने क्लास लेकर आता है उसकी सब्जेक्ट को अटेंड करने के लिए, और वो उसे अपने क्लास में लाकर फेंक देता है। तो Duchess बोलती है उसे इस जंगल में नहीं रहना, यहाँ तो अब गंदी महक भी आ रही है, यहाँ के स्टूडेंट भी ठग लगते हैं। तो क्राथिंग उस लड़के को बोलता है उसने तुमको ठग बोला, लेकिन वो Duchess को अच्छा ट्रीट करता है क्योंकि कल उसने जो क्राथिंग को सैलेड दिया था वो बहुत ज्यादा यमी था।
गाइज, आप सभी से बोलना चाहती हूँ कि वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें कि जिससे आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले जाए। और Duchess बोलती है ये अभी भी स्टूडेंट है, तो Krathing बोलता है ये उम्र से जल्दी ही बुढ़ा हो गया है। और ये सब देख के वहाँ से Duchess भागने लगती है, लेकिन Krathing उसको वहीं बैठा देता है। तभी खून खाओ Duchess को अपना कोट पहना देता है। वो गुस्सा करने लगती है और जैसे देखती है कि वो खून खाओ है वो फूल के पकौड़ा बन जाती है। और ये सब देख के Krathing बोलता है तुमने तो कहा था तुम आज नहीं आओगे, तो खून खाओ बोलता है उसने मन बदल लिया, क्यूट लड़की को देखने आ गया, जिससे Duchess खुशी के मारे मुंह बनाने लगती है। तो Krathing बोलता है ए तुम मुंह क्यों बना रही हो, और वो उससे वो जैकेट ले लेता है क्योंकि उसको लगता है कि उसको ठंड नहीं लग सकती। तो Duchess ऐसे एक्ट करने लगती है जैसे उसे ठंड लग रही है। तो Krathing बोलता है लगता है इसने एक्टिंग क्लासेस भी ली है। और तभी उसका कोई अप्रूवल एक्सेप्ट हो जाता है जिससे कि वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। तभी हम देखते हैं फहाफेरी जो सैप से बात कर रही थी। तभी वहाँ Duchess खून खाओ की शर्ट को दिखाकर शो ऑफ करने लगती है। यहाँ Duchess ने अब सोच लिया था कि वो उन सारे चुड़ैलों से अपना बदला लेगी और वो दोनों बोलते हैं वो भी उनकी मदद करेंगे। यहाँ हनी बोलती है वो और बेहतर बनेगी रिच क्लब में, जिसे वो खून खाओ को प्रेफर कर सके। फांसी भी ट्राई करना चाहती थी बट हनी उसको मना कर देती है ये कहकर कि वो बॉदर ना करे क्योंकि वो उसकी चिंता करती है। और यहाँ रिच क्लब में ना हारने के लिए खान खुई Duchess को अपना ज्ञान दे रहा था। ये सब सुनने के बाद Duchess खुद को एक रिपोर्टर में इमेजिनेट करती है। तो खान खुई बोलता है पागल हो क्या, ये नहीं। और वो एक वीडियो को सोचने लगता है बट ये फहाफेरी को ठीक नहीं लगता। ये तीनों एक दूसरे को देखकर ऐसा मुंह बनाते हैं जैसे कि इन तीनों को पता हो कि तीनों सेम ही सोच रहे हैं, बट असल में ऐसा कुछ नहीं था। और यहाँ Krathing स्काई को मॉस्किटो रैकेट से मार रहा होता है क्योंकि वो पढ़ते समय सो रहा था। तभी वहाँ Duchess आ जाती है उनमें से किसी को हायर करने के लिए, लेकिन Krathing स्काई को ये करने नहीं देता। तो Duchess Krathing को बताती है ये काम है उसे रिच क्लब में डालने का और उसमें उसे एक लड़के की जरूरत होगी। Krathing बोलता है फिर से वही फालतू क्लब, और वो कैसे भी करके उसे वहाँ से ले जाना चाहती थी बट वो नहीं मान रहा था और वो उसे कहीं ज्यादा पैसे देकर वहाँ से चली जाती है। और यहाँ Duchess जरूरतमंद लोगों को अपनी तरफ से सोया मिल्क बांट रही थी जिससे कि फहाफेरी और खान कोई फिल्म करते हैं और उन्हें अब उम्मीद हो गई थी कि इस वीडियो से फॉलोअर्स तो जरूर बढ़ेंगे। तभी वहाँ Krathing आ जाता है और उसको वहाँ से हटने को बोलता है। तभी वहाँ Duchess खून खाओ को देख छुपने लगती है, जिसे खून खाओ आकर बोलता है तुम किससे छिप रही हो। वो बड़े मुश्किल से उठकर बोलती है किसी से नहीं, पर आज धूप कुछ ज्यादा है ना इसीलिए।
वैसे तुम यहाँ क्यों आए हो? तो खून खाओ बोलता है Krathing को बुलाने के लिए, मुझे पता है वो तुम्हारी मदद कर रहा है, तुम चाहो तो मैं भी कर सकता हूँ। तो Duchess बोलती है नहीं it's okay. तो फिर खून खाओ बोलता है कि वैसे यहाँ क्या क्या है, और Duchess उसको ये सब देने की क्यूरियोसिटी में खुद का हाथ जला बैठती है। तो खून खाओ उसका हाथ पकड़ लेता है। तो Krathing फहाफेरी और खानखुई को बोलता है ओ तुम दोनों इसके हाथों को धुला नहीं सकते हो, और वो जबरदस्ती उसको वहाँ से भगा देता है। और इधर खून खाओ बोलता है कि वो सच में क्यूट और अच्छी है। तो Krathing बोलता है नहीं तुम गलत हो। तो खून खाओ बोलता है क्या सच में? और यहाँ Duchess खून खाओ के हाथ को छूने की वजह से बहुत ज्यादा खुश थी, जिससे कि Krathing खुश नहीं दिख रहा था। और इधर Duchess देखती है कि उसके फॉलोअर्स सिर्फ और सिर्फ 3 ही बड़े हैं, जिससे कि वो लोगों को अच्छा नहीं लगता। तो खान खुई बोलता है लगता है ये इसलिए क्योंकि तुमने Duchess नाम रखा है। और वो लोग देखते हैं कि हनी के कुछ ज्यादा ही फॉलोअर्स हैं, यानी कि 5 लाख फॉलोअर्स थे, जिससे कि ये लोग इसे देख के काफी ज्यादा बौखला गए थे। और वो लोग समझ गए थे कि ऐसा कौन है जो उन्हें फॉलोअर्स बढ़ाने में मदद करेगा। इधर नोंग अपने डोम के अंदर आ रही थी, जहां Krathing उसको देखता है। वो उसको पढ़ाने का ऑफर करता है, बट वो उस पर बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी। तभी वहाँ Duchess आकर बोलती है क्या वो उसको एक फेवर दे सकता है? तो Krathing बोलता है तुमको हमेशा मदद ही क्यों चाहिए होता है, जब देखो तब मदद मांगने आ जाती हो। तो Duchess बोलती है क्या तुम बूस्ट आईजी में फॉलोअर्स गेन कराने में मदद करोगे? वो साफ इनकार कर देता है। Duchess इस बार उसको पैसे का लालच देती भी है, बट वो नहीं मान के जाने लगता है। तो Duchess बोलती है वो खून खाओ को बोलेगी, वो उससे कहीं ज्यादा टैलेंटेड और स्मार्ट है। तो Krathing बोलता है रुको रुको, उसको बोलने की जरूरत नहीं है। तो Krathing पूछता है कितने फॉलोअर्स चाहिए तुम्हें? तो Duchess बोलती है 3 मिलियन। और हम देखते हैं रात का समय था और Krathing पीसी सेंटर में सारे कंप्यूटर में Duchess को ऑन करके था, जहां टैन आकर बोलता है कि वो शिकायत करेगा। तभी वहाँ खून खाओ आकर बोलता है तुम लोग यहाँ अभी तक क्या कर रहे हो? तो Krathing बोलता है कि वो काम कर रहा है। तो खून खाओ Duchess की फोटो देख के बोलता है कि अब ये मत बोलना कि तुम उसे पसंद करते हो। तो वो बोलता है नहीं, उसने मुझे हायर किया है। और खून खाओ बार बार मिल्क पीने की कोशिश करता है, बट टैन उसे पीने नहीं देता और खून खाओ वहाँ से चला जाता है। और Krathing बोलता है जाओ जिसे रिपोर्ट करना है करो। और यहाँ Duchess देखती है कि उसके फॉलोअर्स 5 लाख हो गए थे। वो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और सेलिब्रेट करने का सोचती है। और फहाफेरी जैसे सोचती है कि वो एफबी पे ये सब पोस्ट करेगी, तभी उसे दिखता है कि एफबी पे उसके बॉयफ्रेंड जोसेफ ने एक लड़की के साथ फोटो डाली है, जिससे वो परेशान हो जाती है। साफ मतलब ये था कि वो उस पर चीट कर रहा है। वो उसको कॉल भी करती है बट वो उसका कॉल नहीं उठाता। और फहाफेरी बोलती है साला मुझको छोड़ गया, जबकि मैंने इतना पैम्पर किया था, साला हरामखोर। तो Duchess बोलती है शांत हो जाओ। और अब Duchess के 7 लाख फॉलोअर्स हो गए थे और वो तो खुशी के मारे पगला गई थी। लेकिन फहाफेरी सैड सॉन्ग गाए जा रही थी। और Duchess और खून खाओ सोचते हैं स्पा में जाने का। यहाँ ये लोग स्पा में थे जिधर फहाफेरी को मसाज करने वाला बंदा लाइन दे रहा था और यहाँ तक कि ऐसा ही खान खुई के साथ भी हो रहा था। और इधर Duchess भी अपने कमरे में जाकर सो गई थी और इधर ये दोनों Duchess को मैसेज कर रहे थे यहाँ कुछ अजीब है, बट Duchess ने आंखों में कपड़ा डाल लिया था।
इस वजह से उसे कुछ नहीं दिख रहा था। वहाँ भी मसाज करने वाला आता है और आकर पूछता है क्या आपको स्पेशल सर्विस चाहिए, तो Duchess बोलती है कि हाँ, और वो अपने कपड़े वपड़े खोल देता है। जहाँ ये सब देख Duchess डर के बोलती है कि ये क्या कर रहे हो तुम, तो वो बोलता है तुमने ही तो कहा था। और यहाँ ये दोनों ने पुलिस पे रिपोर्ट कर दी थी। तभी उस शॉप में पुलिस आ जाती है, तो ये लोग भी डर जाते हैं कि इन्हें अरेस्ट ना कर लिया जाए प्रोस्टिट्यूट के नाम पे। और उनके आते ही वहाँ भगदड़ मच जाती है और हम देखते हैं कि Duchess मसाजर के कपड़े में थी और वो मसाजर क्लाइंट के, जिससे कि पुलिस देखकर बोलती है क्लाइंट ने कुछ नहीं किया और वो फंस जाती है। यहाँ फहा फेरे और खान खुई छुपे हुए थे, जहाँ वो लोग Duchess को पुलिस के पास जाता हुआ देखते हैं। इधर Duchess पुलिस से इस गलतफहमी के बारे में समझा रही होती है। पुलिस वाला बोलता है कि तुम यंग हो और कोई काम नहीं कर सकती, और फिर से Duchess अपनी हैसियत बताने लगती है और इस बार साथ ही साथ खुद की पॉपुलैरिटी भी। और उसकी बातें सुनकर पुलिस बोलता है इतना सेल करने का अगर शौक है तो फिर थोड़ी जेल की भी हवा खा लो। और उसको वो पकड़ के लेकर जाने लगते हैं और Duchess एक खंबे को पकड़ के अंदर जाने का नाम ही नहीं ले रही होती है। तभी वहाँ Krathing आकर बोलता है कि उसे छोड़ दो, और इसी के साथ इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है।
There was a time when you had me falling to.